बट्टूकला रेल्वे स्टेशन पर वीरवार सुबह चलती ट्रेन से उतरतेस में एक युवग गिर कर गायल हो गया युवग के गिरने के प्लेट फर्म पर खड़े लोगों ने तुरूंत युवग को एंबुलेंस की साइथा से समदा एक स्वास्ते के अंदर बट्टूकला पहुचाया मिली जानकारी के अंसार लेवारी से चलकर फाजिलका की और जाने वाल इश्वारी गाड़ी बट्टूकला रेलियो स्टेशन पर पहुची जब गाड़ी रूप कर दोबारा चलने लगी तो बिहार के गाउं शेर गाटी निवासी सुनील यादा उतरने लगा तो वह मुँ के बल गिर गया जिससे वह गंबी रूप से गायल हो गया गंबी रूप से गायल यूबक को तुरुट वट्टूकला सामदा एक्षवास तेके अंदर में उपचार के लिए भर्ति कराया गया जहां से प्राथमी उप्तारत के बाद उसे अग्रवा मेडिकल रेफर कर दिया गया बालाजी पबलिक स्कूल भट्टू मंडी के नौमी कक्षा के चातर आरियन ने अंडर फौर्टीन आयू वरग नेशनल वालिवाल परतियोगता में रज़त पदक आंसिल कर परदेश का नाम रोस्न किया है उडिशा के मुनेसर में 22 दिसंबर से 26 दिसंबर तक आयूजित इस परतियोगता में अरियना की टीम ने रज़त पदक प्राप्त किया यह जान कर देते वे सकूल परदानाचारिय संतोस सर्मा ने बताया कि चात्तर आरियन ने अरियना की टीम में बतोर कप्तान भाग लिया और शानदार परदेशन करते वे टीम को रज़त पदक दिलाने में हैम बोमी का निवाई सकूल निदेशक नरंदर साइं सचीव रज़राम जानी ने परदेश की पूरी टीम को बदाई दी और आरियन के उज़वल वहिशे की कामना की सकूल परदेशक नरंदर कमेटी ने बालवाल कोच संदीप जानी वे परमीन कुमार को भी बदाई दी सकूल निदेशक ने कहा है कि उनके सकूल की बालवाल टीम हर वर्स अच्छा परदर्शन कर पदक हाशिल किये हैं सकूल में विद्यारतियों को शिक्षा के साथ-साथ- खेल में भी पूरा बैस करवा कर उन्हें उच्छ क्वाल्टी में खिलाडी बनाया जा रहा है